आठ रुपए के शेर वाली कम्पनी की 11 अप्रेल को नीलामी अनिल अम्बानी से, सीधा कनेक्शन कर्ज में डूबी कम्पनी रिलायंस कैपिटल, आरकैप के रिंदाताओं नई नीलामी को 11 अप्रेल तक के लिए स्थगित कर दिया है, इस नीलामी में तीन कम्पनियों इस बीच सोमवार को रिलायंस कैपिटल का शेर भाव 8.25 रुपए पर बंध हुआ, एक दिन पहले के मुकाबले शेर में 2.87 परसेंट की तेजी है, चार अप्रेल को थी नीलामी, सूत्रों ने कहा कि दूसरे दौर की ओनलाइन नीलामी में तीन कम्पनियों के शामिल होने क की मनशा जताने के बाद, रिंदाताओं की समिती, COC, ने बोली करताओं को अधिक समय देने का फैसला किया है. इसी वजह से, चार अप्रेल को प्रस्तावित नीलामी 11 अप्रेल के लिए स्थगित कर दी गई है. नए दौर की नीलामी के लिए, COC ने शुद्ध वर्तमान 9,500 करोड रुपए का आधार मुल्य तै किया है. कौन-कौन रेस में सूत्रों के मताबिक, पहले सिर्फ इंडसेंड इंटरनेशन होल्डिंग सक आई-ाई-एच रेल्ट ने ही दूसरे दौर की नीलामी में हिस्सा लेने की बात कही थी, लेकिन बाद में टौरेंट इन्वे लेकिन बाद में अपनी बोली को संशोधित करते हुए 9,000 करोड रुपए कर दिया था. बता दें कि रिजर्व बैंक ने भुगतान में चूक और कामकाज से जुड़े गंभीर मुद्धों के आधार पर रिलायंस कैपिटल के निदेशक मंडल को नवंबर 2021 में भंग कर दि इसके साथ ही नागेश्वर राव वाई को कमपनी प्रशासक नियुक्त किया गया था.